अभी जस्ट देख कर आ रहा हूँ मैं मैदान, जिसका मैं बहुत टाइम से वेट कर रहा था क्योंकि मुझको स्पोर्ट्स बायोपिक थोड़ा ज़्यादा पसंद है और कई टाइम से इस मूवी को डिले किया जा रहा था। एंड फाइनली मूवी देखने के बाद मैं यही बोलूंगा कि overall this is a good watch. Personally मुझे ये अच्छा लगा कि ये मूवी ज़्यादा ओवर ड्रामेटिक ना होकर, मतलब बहुत सारे स्पोर्ट्स ड्रामा में होता है कि भाई बहुत ही ज़्यादा ओवर ड्रामेटिक कर देते हैं, तो हाँ यहाँ उतना ओवर ड्रामेटिक ना कर कर इन्होंने क्लोज टू रियलिटी रखने की कोशिश की है। हाँ, इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ ड्रामा नहीं है, ऑब्वियसली स्पोर्ट्स ड्रामा है, स्पोर्ट्स बायोपिक है, तो ड्रामा इस जॉनरा का सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। अब देखो मूवी पे आए तो फर्स्ट हाफ कई लोगों को बोरिंग लग सकती है, लेकिन मूवी अपना पीक पकड़ना स्टार्ट करती है सेकंड हाफ से, स्पेशली लास्ट के थर्टी मिनट्स में। और देखो सिंस ये स्पोर्ट्स बायोपिक है तो इस जॉनरा का एक टेम्पलेट होता है, सब जानते हैं, मतलब ऐसी मूवीज में एक सेम टेम्पलेट फॉलो किया जाता है कि हाँ कुछ सेटअप किया गया, कुछ प्रॉब्लम्स आए, देन उसका सॉल्यूशन ढूंढा गया, बीच में बहुत सारे इमोशंस आए और इन द एंड पूरे पीक मोमेंट के साथ मूवी को एंड किया गया, जिससे कि एंडिंग वाली फीलिंग बहुत ही ज्यादा अमेजिंग होती है। और इस जॉनरा को जो पसंद करते हैं वो उसी एंडिंग वाले फीलिंग को लेने के लिए ऐसी मूवीज को देखते हैं। एंड ऑनेस्टली बोलूं तो मैं उस फीलिंग से पूरी तरह से सेटिस्फाइड हूँ। द थिंग इज कि अगर ये टेम्पलेट सक्सेसफुली काम करता है तो भाई मेकर्स इसका यूज क्यों ना करें, और ये मूवी तो बहुत ही अच्छे से उस टेम्पलेट का यूज करती है। तो हाँ, मे बी अगर आपने किसी का रिव्यू सुना होगा और उसको ये मूवी पसंद नहीं आई होगी तो फॉर श्योर उसका वन ऑफ द रीजन यही रहेगा कि उसने ऐसी मूवीज कई बार ऑलरेडी देखी है। मूवीज में और पॉजिटिव्स की बात करें तो भाई परफॉर्मेंस यहाँ टॉप नॉच है। हर एक एक्टर्स के परफॉर्मेंस आप देख लो वो टू दी परफेक्ट है। स्पेशली अजय देवगन का जो परफॉर्मेंस है भाई आपको मानना पड़ेगा कि भाई उन्होंने एक्सप्रेशन से, आंखों से, अपनी साइलेंस से इस मूवी में एक्टिंग की है। मतलब कोई इमोशन दिखाने के लिए बहुत सारे सीन्स में उनको बोलना तक नहीं पड़ा है और आप वो इमोशन फील कर पाते हो। तो हाँ, इसके लिए अप्रिसिएशन तो देना बनता है। फिर मूवी का डायरेक्शन जो है वो भी स्पोर्ट्स बायोपिक के अकॉर्डिंग काफी अच्छा है। यहाँ हर इमोशनल मोमेंट भी हिट होता है एंड हर वो हैप्पीनेस वाली पीक मोमेंट भी हिट होती है। और सबसे अच्छा मुझे लगा इस मूवी में इसकी सिनेमेटोग्राफी, स्पेशली गेम्स के बीच में कई सारे ऐसे सीक्वेंस हैं, कई सारे ऐसे कैमरा मूवमेंट्स हैं जो कि आपको बहुत अच्छा लगेगा। और मुझे ये भी अच्छा लगा कि इसके मेकर्स ने वो जो सिनेमेटोग्राफी थी, वो जो स्पेशल मूवमेंट थे, उसको होल्ड बैक करके रखा था बीच के मैचेस में। उन्होंने उस सिनेमेटोग्राफी का फुल पोटेंशियल के साथ यूज किया फाइनल मैच में, जो कि एक अलग ही फीलिंग देता है। और जैसा मैंने बोला ही कि आपको ये मूवी पेशेंस के साथ देखनी पड़ेगी, क्योंकि इस मूवी का पूरा मीनिंग, पूरा वैल्यू, या फिर इस जॉनरा को ही ले लो तो इस जॉनरा की जो पूरी फीलिंग होती है, पूरी वैल्यू होती है, वो लास्ट के बीस तीस मिनट में ही आती है। तो यहाँ भी हमें वही मिलता है। अब देखो अगर निगेटिव्स पे आए, वैसे मैं ऐसी मूवीज में निगेटिव्स नहीं बताना चाहता क्योंकि यहाँ पॉजिटिव्स जो है वो निगेटिव से बहुत ज्यादा है, तो इसलिए अगर निगेटिव्स पे बात करूं तो इसमें मुझे दो चीजों की कमी लगी। पहले तो मेमोरेबल म्यूजिक का ना होना, लिटरली स्पोर्ट्स बायोपिक में स्पेशली इंडिया में बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी होता है, बहुत ही अच्छे म्यूजिक का एंड एक जोश जगा देने वाले मेमोरेबल गाने का। तो हाँ, वो म्यूजिक, वो गाना इस मूवी से मिसिंग है। मतलब मूवी आपको याद रहेगी, लेकिन इस मूवी से रिलेटेड कनेक्ट करने के लिए कोई ऐसा सॉन्ग या म्यूजिक आपको याद नहीं रहने वाला। और इसके बाद सेकंड नेगेटिव जो मुझे लगा वो था इंडिविजुअल कैरेक्टर्स पे उतना फोकस ना करना। मतलब जो यहाँ इंडिविजुअल प्लेयर्स हैं, जितने भी प्लेयर्स दिखाए गए हैं उनमें से एक या दो पे थोड़ा सा फोकस किया गया है, बाकी जो पूरा फोकस है वो अजय देवगन के कैरेक्टर पे रहता है। अब इसमें कोई गलत बात भी नहीं है, लेकिन इंडिविजुअल कैरेक्टर्स पे अगर फोकस थोड़ा ज्यादा रहता है तो उन कैरेक्टर्स से एक इमोशनल कनेक्शन बन जाता है जो कि और अच्छी फीलिंग दे सकती है। मतलब मैं ये बोल सकता हूँ कि इन दोनों ही कमी को जो इस मूवी में है उसको परफेक्टली हैंडल किया गया था चक दे इंडिया में। ओवरऑल मैं यही बोलूंगा कि अगर आपको स्पोर्ट्स बायोपिक पसंद है, ड्रामा पसंद है, तो ये मूवी आपके लिए ही बनी है। एंड अगर आपको ये जॉनरा पसंद है तो आपको ये भी पता ही होगा कि ऐसे मूवीज को थोड़ा पेशेंस के साथ देखना पड़ता है, मतलब ड्रामा को एंजॉय करना होता है और उसका रिजल्ट एंड के 20-30 मिनट में ही मिलता है। एंड अगेन मैं फिर से बोलूंगा, सही में यहाँ एंडिंग का जो 20-30 मिनट है वो इतना अच्छा है कि मूवीज के जो जितने भी फ्लॉज हैं वो एंडिंग के साथ आप सब कुछ भूल जाओगे। तो हाँ, अगेन ये जॉनरा पसंद है तो 110% आप ये मूवी देखने जा सकते हो। मैं मिलता हूँ आपको फिर से किसी और मूवी के रिव्यू के साथ। Till then, be desi, be nerd.